Hi there, Jogendra Tuteja at TutejaTalks Desimartini. और बात करते हैं Shahid Kapoor और kiara advani की फिल्म kabir singh के बारे में। बहुत ही टाइम के बाद एक ऐसी फिल्म आ रही है Shahid Kapoor की जिसके लिए एक्चुअली काफी एक्साइटमेंट बिल्डअप हो गया है। जो उनकी लास्ट फिल्म आई थी बत्ती गुल मीटर चालू, श्रद्धा कपूर इनके साथ थी, कुछ खास बज़ या हाइप नहीं थी, तो वो बस फिल्म आई और आके बस चली गई। उससे पहले पद्मावत जरूर आई थी, but then that was the Sanjay Leela Bhansali, Ranveer Singh, Deepika Padukone, उन लोगों की फिल्म ज्यादा थी। उतना बड़ा एक तरीके से सेटअप था that Shahid Kapoor even though he did very well but ultimately turned out to be their success. But यहां पर Kabir Singh is one film जो ऐसे लग रहा है that definitely it's going to be a Shahid Kapoor film. अगर ये फिल्म सक्सेसफुल होती है तो it's going to be primarily because of Shahid Kapoor. Now the good thing is कि फिल्म एक अच्छी पिक्चर की रीमेक है। arjun Reddy मैंने देखी है and the film was actually a real good entertainer. मुझे तो फिल्म बहुत अच्छी लगी थी। Of course it has got an adult theme to it because it's a violent love story, but then adult angle definitely है, बच्चों के लिए वो फिल्म नहीं है। And then even for the family audiences हो सकता है कि उनके लिए थोड़ी सी अनकंफर्टेबल मोमेंट्स हो जाए, बट then for youth जिसके लिए फिल्म टारगेट करी गई है, जो बोलते हैं कि कॉलेज के बच्चे आएंगे या फिर अपने higher secondary senior secondary school के बच्चे आएंगे, मुझे ऐसा लगता है कि उनके लिए काफी सारा एंटरटेनमेंट इन फिल्म में होना चाहिए। दूसरी बात यह है कि फिल्म का जो प्रोमो है वो अच्छा बन पड़ा है, उसको अच्छी एप्रिसिएशन डेफिनेटली है फ्रॉम the target audience. तीसरी बात, फिल्म का म्यूजिक भी अच्छा बन पड़ा है ना। एक लव स्टोरी के लिए एक बहुत ही लाजमी सी बात है कि फिल्म का म्यूजिक अच्छा होना चाहिए। सो, यहां पर अगर हम देखें फ्रॉम the performer perspective, सबको पता है कि Shahid Kapoor is a good actor, it's just a matter of one film that could take him places. Kiara Advani, अब देखना यही है कि as a central lead along with Shahid Kapoor वो कैसा इस फिल्म में करती है। गाने अच्छे बन पड़े हैं, प्रोडक्शन वैल्यूज अच्छी है ही है, ट्रेलर अच्छा है, so the stage is set for the film. अब देखना है कि ओपनिंग किस तरीके की लगती है ना। फॉर Shahid Kapoor काफी टाइम हो गया कि उनकी एक सोलो फिल्म ने कोई बहुत बड़ी ओपनिंग नहीं ली है, बट यहां पर मुझे ऐसे लगता है कि आठ से दस करोड़ के अराउंड फिल्म की ओपनिंग लग जानी चाहिए। आठ करोड़ तो मैं मिनिमम एक्सपेक्ट कर रहा हूं, और दस से ऊपर भी अगर चले जाती है तो कोई बड़ी बात नहीं है, because अभी पिछले हफ्ते कोई कुछ खास हिंदी फिल्में आई नहीं है, तो audiences have been waiting to catch a Hindi film in theatres. So अगर ये फिल्म दस करोड़ के ऊपर की भी ओपनिंग ले जाती है so that's going to be indeed a big deal, but आठ से दस करोड़ would be a good enough range for the film, और उसके बाद ऑब्वियसली वर्ड ऑफ माउथ बोलेगा। So stay with me and I will be back with you soon enough to share with you my film review and also how did the film turn out to be at the box office. This is Jogendra Tuteja signing off from TutejaTalks Desimartini.